The man, the myth, the legend. लाखों दिलों पर राज करने वाले सबके पसंदीदा और भारत में क्रिकेट को एक नया चेहरा देने वाले रेलवे स्टेशन से स्टेडियम तक की कहानी के मेन लीड mahendra singh dhoni, जिनकी क्रिकेट की कहानी रनआउट से शुरू होकर रनआउट पर खत्म हुई। उन्हीं mahendra singh dhoni के रिटायरमेंट को 15 अगस्त को 3 साल पूरे हो गए। mahendra singh dhoni, जिन्हें लोग प्यार से थाला और अपने शांत और ऑन फील्ड स्ट्रैटेजी व्यवहार की वजह से कैप्टन कूल भी बुलाते हैं, उन्होंने 15 अगस्त 2020 को इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की थी। अपने फैंस को झटका देते हुए Instagram पर विकेट कीपर बल्लेबाज ने एक वीडियो शेयर किया और पोस्ट के कैप्शन में लिखा, आपके प्यार और समर्थन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सात बज के उनतीस मिनट से मुझे रिटायर समझे। वीडियो के बैकग्राउंड में अमिताभ बच्चन की फिल्म कभी कभी का मशहूर गाना मैं पल दो पल का शायर हूँ बज रहा था, जिसके कारण दुनिया भर के अरबों लोगों में भावनाओं का सैलाब उमड़ पड़ा। MS Dhoni ने पहला मैच 23 दिसंबर 2004 में बांग्लादेश के खिलाफ चटगांव में खेला था। तब गांगुली कप्तान थे। गांगुली ने अपनी जगह dhoni को नंबर 3 पर बैटिंग के लिए भेजा था। डेब्यू मैच में dhoni रन आउट हुए थे। हालांकि dhoni इस सीरीज में फ्लॉप रहे थे। उन्होंने 3 वनडे में सिर्फ 19 रन बनाए थे, लेकिन अगली सीरीज में पाकिस्तान के खिलाफ 123 बॉल पर 148 रन की यादगार पारी खेलकर वे टीम के सबसे भरोसेमंद खिलाड़ी बन चुके थे। अपनी बहुत कम एक्सपीरियंस के बावजूद dhoni ने 2007 में ओडीआई टीम की कप्तानी संभाली और भारत को टी ट्वेंटी विश्व खिताब दिलाया। दिसंबर 2009 में ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका पर सीरीज जीत के साथ-साथ पहली बार अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में भारत शीर्ष पर पहुंच गया। dhoni ने भारत के लिए अब तक सबसे ज्यादा 200 वनडे में कप्तानी की। इसमें भारत को 110 मैचों में जीत मिली। वे दुनिया के तीसरे ऐसे कप्तान हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा वनडे मैचों में कप्तानी की है। dhoni ने अपनी कप्तानी में देश को 2007 में टी ट्वेंटी, 2011 में वनडे वर्ल्ड कप के अलावा 2013 में चैंपियंस ट्रॉफी भी जिताई है। दिसंबर 2014 में उन्होंने टेस्ट क्रिकेट से रिटायरमेंट लिया था और उनकी कप्तानी में चेन्नई सुपर किंग्स ने लगातार 2 बार 2010 और 2011 में आईपीएल का खिताब जीता और कुल आईपीएल के इतिहास में 2023 के आईपीएल को मिलाकर 6 बार जीत दर्ज कर चुके हैं। dhoni आखिरी बार international cricket one day world cup 2019 के सेमीफाइनल में खेले थे। मैनचेस्टर में 9 जुलाई 2019 को न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए इस सेमीफाइनल में dhoni ने 72 गेंदों पर 50 रन बनाए थे। वो लोअर बैटिंग ऑर्डर के बल्लेबाजों के साथ 240 रन के टारगेट का पीछा कर रहे थे। मार्टिन गुप्टिल के थ्रो पर 2 इंच से क्रीज चूक गए थे। माना गया कि इस 2 इंच से भारत भी वर्ल्ड कप चूक गया और हर भारतीय क्रिकेट फैंस का दिल टूट गया। वर्ल्ड कप के साथ साथ शायद भारतीय क्रिकेट टीम के सबसे एक्सपीरियंस्ड और बेहतरीन खिलाड़ी का युग पर फुल स्टॉप लग गया। आपको हमारी खबर कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और बने रहें janhit times के साथ।